आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कड़ी पत्ते की दूसरी चटनी की रेसिपी जी आ तो मैंने पहले आपके साथ शेयर की है कड़ी पत्ते की ड्राय चटनी तो इस बार हम मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं कड़ी पत्ते की गीली चटनी की रेसिपी तो जादतर लोगों मुझे पहले पूछा था वीडियो में कि आप ने ये ड्राय चटनी बनाई है तो इस ट्राय चटनी को कैसे खाएं या फिर जब हमको इसे सर्फ करना हो तो इसे हम किस तरह से करें कि ये थोड़ा मतलब गीली चटनी रहे सुखी ना रहे एक दम तो मैंने इसलिए इस दूसरी रेसिपी इसकी शेयर की वी है आप इस तरह से बनाकर 15-20 दिन तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं बिलकुल खराब नहीं होगी तो आप कम क्वांटिटी में बनाएं और फ्रीज में स्टोर कर लें और ड्राय वाली चटनी वो अब तक रखी वी है करीब देड महीना हो ग कर लिया है तो कड़ी पत्ते को धोकर आप पहले सुखा लें अच्छे से गीला ना रहे पत्ता तो आप उसे कपड़े पे फैला दें ताकि वह हलका सा सूख जाए तो मैंने कड़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था तो करीब एक चमश तेल गरम कर लेंगे हम और इसको एक दो घंटा पहले कपड़े पे फैला दें तो ताकि यह थोड़ा सूख जाए तो इसे तीन-चार मिनिट तक मैंने ओईल में फ्राइ किया है आप ओईल कोई सा भी ले सकते हैं जो आप खाते हैं रिफाइंड कोकनट या फिर सर्सो का तेल किसी भी तेल में आप इस अचावा तेल था उसमें मैंने मुंगफली डाल दी है तो यह कच्ची वाली मुंगफली है इसको हम करीब 2-3 मिनिट तक थोड़ा क्रंची होने तक सेक लेंगे तो यह अंदर तक सिकी भी होंगी ना तो इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है चीजों की तो 2-3 मिनिट हमन के लिए भी काफी अच्छा है तो ठंड के सिजन में आप यह चटनी बना कर रख लें बहुत ही टेस्टी लगती है इडली डोसा पराथा चावल या फिर आलू का पराथा आप जो भी बनाते हैं उसके साथ आप सर्थ करें खाने का स्वात दुगना कर देगी यह चटनी तो लैसुन को हमने इतना फ्राइच किया है कि वह थोड़ा ब्राउन हो जाए गौल्डन ब्राउण जलाना नहीं है हमें लैसुन को बहुत ज़्यादा नहीं सेखना है अब इसमें मैंने sixty-seven लालमिर्च एड्ड कर दिया तो यह तीखी बी लाल उनल मिर्च है बहुत ज़ जीरा डाल दिया है, तो वन टीबल स्पून हम इसमें जीरा एड़ करेंगे, तो जीरा को हलका सा फ्राय करना है, और देड़ चमश मैंने इसमें तिल डाल दिया है, तिल भी काफी हल्दी है, तो आप इसे किसी भी सीजन में बना के खा सकते हैं वैसे तो इस चटनी को, लेकिन है, मैंने फूर तीजबल हिंग डाल दिया है, तो सबसियो बना टनी को इसमें तौल नारियल, बढ़ने मैङ-दो मिन्यम कर चछी है नारियल, बशना नारियल फयर मेचिन तक मेच नास करें लुए नारियल करते जाया एक लिएम तो यह गीली चटनी है तो इसको भी आप अराम से 15 से 20 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं बिलकुल खराबनी होती है तो मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है और नारियल भी अच्छे से सूख गया है इसे हम प्लेट में निकालकर ठंडा होने देंगे तो मैंने आदा गंटे के आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी और यह गीली चटनी किस तरह से आप बनाएं स्टोर करके रखें ताकि यह खराब ना हो वह भी आप देखें तो यह हमने एक जार में ले लिया है पूरा मिश्रण अब इसमें हम एक चमश विनेगर आड़ करेंगे बस अगर यह नहीं है तो आप नीबू का रज डाल सकते हैं एक नीबू का रज डाल दें नमक अभी तक हमने आड़ नहीं किया था तो आदा चमश मैंने नमक आड़ कर दिया है उपर से हम कड़ी पत्ता डाल देंगे तो जब सूखी चटनी बनानी थी तो हमने उसमें चटनी को आप अब हमने कड़ाई ले लिए उसमें एक चमश से कम तेल गरम करना है या फिर एक चमश तेल ले ले आप जितना तेल होगा उतना बढ़िया यह चटनी चलेगी जब तेल गरम हो जाएगा एक चमश हमने राई डाल दी है राई अच्छे से तड़क गई है बढ़र डाला है गैस का फ्लेम लो रखना है जब आप मिर्ची डाले नहीं तो मिर्ची जल जाएगी और मिर्ची डालने के बाद में हम यह चटनी आइड गर देंगे जो चटनी हमने पीसी है न वो डाल देनी है तो जो तेल में हमने लाल मिर्च डाली है उससे कलर काफी अ चटनी का तो इसे हमने तीन-चार मिनिट तक फ्राइ किया है उसका पानी सूखने तक जिससे इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी तो गैस का फ्लेम लो रखें और इसे आप फ्राइ करते रहें चटनी को आप जीरा भी आइड कर सकते हैं तेल में उसके बाद चटनी डा वीडियो पसंद आए तो प्लीज जादे से जादा मेरे चैनल को लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें